आज के खुबसूरत दिन, फिर एक बार प्रभु अचनों के मानन के लिए मैं आपका स्वागत करना चाहता हूँ विश्वास के द्वारा हम क्या खुश नहीं कर सकते बहुत बार जिन्दगी में विश्वास की कमीट होने के कारण हम जीवन में हमारे अससक्सफूल होते हैं फैल जड होते हैं, हमारे लुजनावों में हम फैल हो जाते हैं लेकिन सही विश्वास क्या है और पवित्र शास्त्र, या परमेश्वर का वचन इसके बारे में क्या कहता है तो आईए हम बढ़ेंगे वचन कहता है पहला यगुनभी और पाँच और चार में क्योंकि जो कुछ परमेश्वर से उत्फन हुआ है, वो संसार पर जय प्राफ करता है, और वो विजय जिससे संसार पर जय प्राफ होती है, हमारा विश्वास है, क्या आपने सुना, परमेश्वर का जो विश्वास है, वो हमें संसार पर जय देता है, यहाँ पर संसार लिखा होता है अपनी जिंदगी बहुत सारी बातों को === दिमेदारियों में धेल हो जाता है अपनी ऐड़ चुकुत है पर हमें विजी प्राप्त कि यह जरुद हिस बहुत बार हमारे इंटेलेक्च्छन जिंदगी में हमारी बुद्धी और क्यान हमें जो experience है उससे हमें यह लगता है कि मैं जय पालूंगा मैं successful हो जाओगा लेकिन हजारों उधार इस दुनिया में है जिनके पास बहुत सारा ग्या पैसा experience था वो लोग कहीं पार अपनी जिन्दगी में fail हो गए, नाकाम हो गए और कईयों ने अपनी जिन्दगी के सफर को खतम कर दिया, suicide कर दिया लेकिन परमिश्वर का वचन यहाँ पर कहता है, जिसने इस संसार पर जय प्राप्त की है वो है आपका विश्वास और ये विश्वास वो है जो हम एक-एक विजयता या निर्मान करता इश्वर पर रहे परमिश्वर ने कहा है जो विश्वास रखता है उसके लिए सब कुछ संबह होता है क्या आप विश्वास करते हैं कि दुनिया में एक ही परमिश्वर अगर आपका ये विश्वास है तो मैं आपको उक्तिजिन करना चाहता हूँ एक ही जो परमिश्वर है जिसमें मनुष्ट को रचा जो पूरी सफलता और विजय का दापता शुरोत है वो परमिश्वर आपको रिश्री विजय बनाएगा क्या आप अपनी जिन्दगी में खुट को फेल महसूस करने आपको लग रहा है कि सब कुछ खतम हो गया तो मैं आपके लिए एक अच्छी या गुटनिय उसके बताना चाहता हूँ आईए फिर से एक बार उठिये और उस रचेता इश्वर कर विश्वास करिए और कहिए कि प्रभू मैं आपके विश्वास को पाना चाहता हूँ मुझे जिन्दगी के सफर में विजे जीना है प्रभू आपको मदद करेंगे और आप निश्री देखेंगे कि उस परमिश्वर ने आपको विजे बनाया परमिश्वर आपके दिन को आशिशित करें